Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए हिंदी की काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास लेके आई हूँ। ये क्लास आपके आगामी R O R O exam, बन्दी रक्षक एग्ज़ाम, adishasi adhikari, कनिष्ठ सहायक और उत्तराखंड पुलिस जैसे एग्ज़ाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। हिंदी का आज ये पार्ट फोर्थ है। इससे पहले आप लोगों को थ्री पार्ट ऑलरेडी प्रोवाइड करा दिए गए हैं। अगर आप लोगों ने पुराने पार्ट नहीं देखे हैं तो आप study with Aim पर विजिट करके देख सकते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट एक एक पार्ट है, तो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जल्दी से देख लीजिए। आज हम 41 से क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। काफ़ी महत्वपूर्ण आज का सेशन रहने वाला है। एक एक क्वेश्चन डिटेल में समझाया जाएगा आप सभी लोगों को। आप सभी लोग हमारे सेशन में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। चलिए आज के सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंच जाए। आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। ये भी Study with Aim के नाम से ही बना हुआ है। टेलीग्राम ग्रुप पर रात को आठ बजे क्विज का भी आयोजन किया जाता है। इसके अलावा अगर आप लोगों को इंपॉर्टेंट सीरीज़ की पीडीएफ चाहिए होती है तो वो भी आपको टेलीग्राम ग्रुप पर ही प्रोवाइड की जाती है। तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए आज के सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए हिंदी के इस सेशन में पहला क्वेश्चन है आपका, अतीत में दबे पांव के लेखक हैं। तो देखिए अतीत में दबे पांव के लेखक हैं ओम थानवी। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा। ओम थानवी जो है ये हिंदी भाषा के लेखक, वरिष्ठ पत्रकार, संपादक तथा आलोचक हैं। और इनके जन्म की बात करें तो इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? राजस्थान राज्य में। राजस्थान राज्य के जोधपुर जिले में इनका जन्म हुआ था। अतीत में दबे पांव साहित्यकार ओम थानवी द्वारा विरचित एक यात्रा वृत्तांत है। ये ध्यान रखेंगे किस विधा की रचना है पूछ लिया जाए तो ये एक यात्रा वृत्तांत है। ओम थानवी पाकिस्तान में स्थित सिंधु घाटी सभ्यता के दो महानगरों मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के अवशेषों को देखकर अतीत के सभ्यता और संस्कृति की कल्पना करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है शुद्ध वाक्य छाड़िए। तो देखिए दिए गए ऑप्शन में आपका शुद्ध वाक्य है अज्ञेय ने अनेक ग्रंथ लिखे हैं, तो ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। अगला देखेंगे, देशाभिमान में प्रयुक्त संधि का नाम है। देशाभिमान जो शब्द है इसमें प्रयुक्त संधि है आपकी दीर्घ संधि। ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। कल की सीरीज में भी आप लोगों को बताया था कि दीर्घ संधि वाला अगर कोई क्वेश्चन पूछ लिया जाता है तो आपको कैसे सॉल्व करना है। तो देखिए थोड़ा सा इसमें भी मैं आप लोगों को बता देती हूँ जो लोग नए हैं। तो जब ह्रस्व या दीर्घ अ छोटी ई और छोटा उ के बाद क्रमशः ह्रस्व व दीर्घ अ, छोटी और छोटा उ स्वर आते हैं। तो दोनों को मिलाकर दीर्घ आ, बड़ी और बड़ा उ हो जाते हैं। अब देखिए फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर जो आपको दिया गया है देशाभिमान, देशाभिमान का अगर हम संधि विच्छेद करते हैं तो क्या हो जाएगा? देश धन अभिमान, देश धन अभिमान, इसका संधि विच्छेद होगा। अब देखिए देश यानी कि यहाँ पे कौन सा स्वर है? अ स्वर है और यहाँ पे भी है आपका अ स्वर। तो यहाँ पे अ और अ के मिलने से आपका क्या बन जाएगा? आ बन जाएगा। तो यहाँ पे हो जाएगा आपका देशाभिमान। तो यहाँ पर आपको इस तरीके से सॉल्व करना था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। चौपाई के प्रत्येक चरण में मात्राएं होती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? सोलह। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। शीतोष्ण का अर्थ है, देखिए शीतोष्ण का अर्थ होता है ठंडा और गर्म। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखेंगे, मुहावरा किस भाषा का मूल शब्द है? मुहावरा जो है ये अरबी भाषा का मूल शब्द है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे, उद्धरण चिन्ह का प्रयोग कहाँ होता है? उद्धरण चिन्ह का प्रयोग होता है जब किसी के कथन को ज्यों का त्यों उद्धृत किया जाए तो वहां पर उद्धरण चिन्ह का प्रयोग होता है। और उद्धरण चिन्ह कैसे लगाया जाता है, देखिए इसे आप डबल इन्वर्टेड कॉमा भी कह सकते हैं। तो इस तरीके से ये चिन्ह लगता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जूही की कली कविता के कवि हैं। जूही की कली जो कि एक कविता है और इसके कवि बताने हैं कौन है, तो निराला इसके कवि हैं। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा। जूही की कली कविता सूर्यकांत त्रिपाठी निराला द्वारा रचित एक कविता है जिसमें जूही की कली और पवन का मानवीकरण किया गया है और यह रचना वर्ष 1916 में प्रकाशित हुई थी। और देखिए हिंदी साहित्य में निराला जी जो हैं ये छायावाद युग के चार प्रमुख स्तंभों में से एक हैं। जन्म की बात करें निराला जी के तो इनका जन्म वर्ष 1899 में बंगाल के मेदिनीपुर जिले में हुआ था और इन्हें किस छंद का प्रवर्तक माना जाता है पता रहना चाहिए, पूछ लिया जा सकता है। तो देखिए निराला जी जो हैं इन्हें मुक्तक छंद का प्रवर्तक माना जाता है। निराला जी का उपनाम क्या है, अगर आपको आंसर आता है तो आप कमेंट करके बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगला देखेंगे, लिंग वचन कारक आदि के कारण रूप परिवर्तन वाले शब्दों को कहते हैं। तो देखिए लिंग वचन कारक आदि के कारण रूप परिवर्तन वाले शब्दों को कहा जाता है विकारी शब्द। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में कौन सा शब्द देशज नहीं है? इनमें से देशज शब्द नहीं है आपका सांच, ये एक विदेशज शब्द है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्रिया की व्युत्पत्ति होती है। देखिए, क्रिया की व्युत्पत्ति होती है धातु से, ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर है। और देखिए, क्रिया की अगर हम बात करते हैं तो जिन शब्दों से किसी कार्य का होना या करना समझा जाए उसे क्रिया कहते हैं। खाना, पीना, पढ़ना, लिखना, चलना, दौड़ना हिंदी में क्रिया के रूप हैं। लिंग, वचन और पुरुष के अनुसार ये बदलते हैं, ये आपको याद रखना है। क्रिया के मूल रूप को धातु कह, कहा जाता है। धातु पूछ लिया जाए किसे कहा जाता है तो क्रिया का जो मूल रूप होता है इसे धातु कहा जाता है। धातु के आगे न जोड़ने से क्रिया का सामान्य स्वरूप बन जाता है। धातु के आगे ना अगर हम जोड़ेंगे तो क्रिया का सामान्य रूप बन जाता है, जैसे कि पठ धातु में ना जोड़ने से पढ़ना बन जाता है। तो ये आपको याद रखना है, क्रिया की जो व्युत्पत्ति होती है ये धातु से होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग इस क्वेश्चन को ध्यान दीजिएगा इस क्वेश्चन पर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दो वर्णों के मेल से होने वाले परिवर्तन को कहते हैं। देखिए, दो वर्णों के मेल से जो परिवर्तन होता है इसे कहा जाता है संधि। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। दो वर्णों के परस्पर संयोग से उत्पन्न होने वाले परिवर्तन को संधि कहा जाता है। संधि शब्द किस भाषा का शब्द है पूछ लिया जाए तो देखिए, संधि शब्द जो है ये संस्कृत भाषा का शब्द है और संधि के तीन भेद होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरविंद का पर्यायवाची है। अरविंद का पर्यायवाची होता है कमल। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कबीर वाणी के डिटेक्टर थे किसने कहा? देखिए, कबीर वाणी के डिटेक्टर थे ये कहा था हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। द्विवेदी जी को वर्ष 1973 में निबंध संग्रह आलोक के पर्व के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन की अगर मैं बात करती हूँ तो वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में इन्हें पद्म भूषण सम्मान से भी सम्मानित किया गया। और इनके बचपन का नाम क्या था? इनके बचपन का नाम था वैद्यनाथ द्विवेदी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, व्यंजन जिसके उच्चारण में श्वास की कम मात्रा निकलती है कहलाता है। तो देखिए, व्यंजन जिसके उच्चारण में श्वास की कम मात्रा निकलती है ये कहलाता है अल्प प्राण। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अल्प प्राण व्यंजन कौन कौन से होते हैं पूछ लिया जाए तो देखिए क, ग, ज और प, ये अल्प प्राण व्यंजन होते हैं। और महाप्राण अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए तो महाप्राण क्या होते हैं? महाप्राण वह व्यंजन होते हैं जिन्हें मुख से वायु प्रवाह के साथ बोला जाता है, जैसे कि ख, घ, झ और फ, ये आपके महाप्राण व्यंजन होते हैं। तो अल्प प्राण और महाप्राण दो प्रकार के व्यंजन होते हैं, ये आपको याद रखना है।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, फिराक गोरखपुरी का मूल नाम था। देखिए फिराक गोरखपुरी का मूल नाम था रघुपति सहाय। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आप सभी को सेशन पसंद आ रहा है जल्दी से लाइक कर लें। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। सेशन आप लोगों ने अभी भी शेयर नहीं किया है जल्दी से आप लोग इस सेशन को शेयर कर दीजिएगा। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, देवनागरी लिपि का विकास हुआ है। देवनागरी लिपि का विकास हुआ है ब्राह्मी लिपि से। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नागरी अथवा देवनागरी का सर्वप्रथम उल्लेख आठवीं सदी के गुजराती राजा जय भट्ट के लेख में मिलता है। देवनागरी हिंदी भाषा की लिपि है। देवनागरी में सुधारों का आरंभिक प्रयत्न किसने किया पूछ लिया जा सकता है, तो देवनागरी में सुधारों का आरंभिक प्रयत्न किया था महादेव गोविंद रानडे ने। महादेव गोविंद रानडे द्वारा यह प्रयास किया गया था। अगला क्वेश्चन है आपका, विपरीतार्थक शब्द युग्म है। देखिए विपरीतार्थक शब्द युग्म है, इनमें से लाभ हानि। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड की द्वितीय राजभाषा है। उत्तराखंड की द्वितीय राजभाषा है संस्कृत। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। संस्कृत भाषा की अपभ्रंश कौन सी है पूछ ली जाए तो पाली जो है ये संस्कृत भाषा की अपभ्रंश है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, साहित्य में रस का आशय है। साहित्य में रस का आशय होता है क्या? जिन लोगों को आंसर आ रहा है आप कमेंट करके बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। देखिए रस का जो शाब्दिक अर्थ होता है ये आनंद से होता है। काव्य पढ़ने सुनने से हमें जिस आनंद की अनुभूति होती है उसे रस कहा जाता है। काव्य की आत्मा रस को ही माना जाता है। रस संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे पूछ लिया जाए तो देखिए रस संप्रदाय के प्रवर्तक थे भरत मुनि। भरत मुनि रस संप्रदाय के प्रवर्तक थे। और नाट्य शास्त्र के रचयिता कौन थे पूछ लिया जाए तो नाट्य शास्त्र के रचयिता भी थे भरत मुनि। और रस के चार अंग हैं, स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव। रसराज किस रस को कहा जाता है ये भी आप लोगों से पूछ लिया जा सकता है। रसराज कहा जाता है किस रस को? श्रृंगार रस को। इस पॉइंट को याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और देखिए साहित्य में रस का आशय किससे है पूछ लिया जाए तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, यानी कि ऑप्शन डी बिल्कुल आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। तो ओके गाइज, आज के सेशन में इतना ही। I hope आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आता है तो इस सेशन को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।